झारखंड के स्वास्थ्य और खाद्य आपूर्ति मंत्री बन्ना गुप्ता ने चंपई सोरेन पर तीखा हमला करते हुए उनकी तुलना विभीषण से की, जो भारतीय पौराणिक कथाओं में विश्वासघात के लिए जाना जाता है। गुप्ता ने सोरेन पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली झारखंड मुक्ति मोर्चा जेएमएम के नेतृत्व वाली सरकार को अस्थिर करने का प्रयास करने का आरोप लगाया। उन्होंने दावा किया कि जब झारखंड का इतिहास लिखा जाएगा तो चंपई सोरेन का नाम एक ऐसे गद्दार के रूप में दर्ज किया जाएगा जिसने उस पार्टी और उस मिट्टी को अस्वीकार कर अपना स्वाभिमान गिरवी रखने की कोशिश की जिसने उन्हें सब कुछ दिया। गुप्ता ने जोर देकर कहा कि सरकार को कमजोर करने के चंपई सोरेन के प्रयासों को तब विफल कर दिया गया जब उनके असली इरादे सामने आए, जिससे उन्हें खुद को समझाने के लिए सोशल मीडिया का सहारा लेना पड़ा। अब गुप्ता के अनुसार सोरेन पश्चाताप में छुपे हुए हैं, यह जानते हुए कि उनके कार्य उजागर हो गए हैं। बन्ना गुप्ता ने झामुमो द्वारा चंपई सोरेन को दिए गए लंबे समय से दिए गए समर्थन और सम्मान पर प्रकाश डाला। उन्होंने कहा कि दिशोम गुरु शिबू सोरेन, जो झारखंड की राजनीति में एक सम्मानित व्यक्ति हैं, ने चंपई सोरेन को Jamshedpur की सड़कों से उठाया और उन्हें प्रमुखता के पद पर पहुंचाया। जब भी झामुमो की सरकार बनी, सोरेन को लगातार मंत्री बनाया गया और उन्हें सांसद का टिकट भी दिया गया। गुप्ता ने इस बात पर जोर दिया कि पार्टी नेतृत्व द्वारा लिया गया हर निर्णय सोरेन के पक्ष में था, फिर भी बदले में सोरेन ने राज्य को अवसरवाद के दलदल में धकेलने की कोशिश की।
कि ये तो अभी पहले भी कहा जाता ना, दस विधायक, सोलह विधायक, पंद्रह विधायक, कौन गया बताइए ना, सारे तो यही हैं, कोई एक भी विधायक गया है क्या? इसलिए ये तो केवल जो है एक गॉसिप किया जाता है, एक नैरेटिव सेट किया।
कह रही है कि अगर चंपई सोरेन विभीषण है तो रावण कौन है?
रावण कौन? विनोद पांडे ने भी कांग्रेस से स्पष्टीकरण मांगा है।
देखिए, विभीषण का मतलब रावण का मतलब नहीं होता है। विभीषण का मतलब होता है कि जो सबसे विश्वास पात्र होता है और जो सबसे ज़्यादा जिस पे आदमी विश्वास करता है और यदि वो धोखा करता है तो एक जो है ये एक उपाधि होती है या एक बोलचाल की भाषा होती है। लेकिन मैं तो ये कहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी को ये पूछने का अधिकार ही नहीं है, बल्कि मैं तो भारतीय जनता पार्टी को धन्यवाद देता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से गलत स्टेप उठाए हैं, जिस तरीके से दिसोम गुरु शिबू सोरेन के पुत्र को अकारण जेल भेजकर जो झारखंड के आदिवासी जनमानस को, दलित पिछड़ों को अपमानित और प्रताड़ित किया है, उसी का नतीजा है कि हेमंत सोरेन शेर थे तो बब्बर शेर बन गए और बब्बर शेर भी बन गए और उनकी पत्नी शेरनी बन के भी दहाड़ रही है। और इतनी जोरदार दहाड़ है पति पत्नी की कि वो दहाड़ से जो है भारतीय जनता पार्टी के कान के अंदर जो है ना चीखें गूंज रही हैं। इसलिए ये रावण, विभीषण और ये इस तरह की भाषा कह के ये बरगला नहीं सकते हैं। ये ये तो केवल आदमी की बोलचाल की भाषा होती है। हम तो ये कहेंगे कि आपने तो राम के साथ भी छल किया और राम के साथ यदि छल नहीं किया होता तो आपकी अयोध्या की सीट कैसे चली गई? अयोध्या में क्यों आप हार गए? बद्रीनाथ, केदारनाथ, चारों धाम में आप हार रहे हैं क्यों? क्योंकि आपका जो है मन मस्तिष्क जो है वो ना अध्यात्म के तरफ है और ना सनातन के तरफ है।